साई राम विद्यार्थियों, कक्षा तीसरी, विषय हिंदी। तो आज हम नया कुछ सीखने वाले हैं तो उससे पहले मुझे बताइए, ये चित्र में आपको क्या दिखाई दे रहा है? इसमें हमें दिखाई दे रही है इमली। बराबर, इमली को इंग्लिश में कहते हैं टैमरिंड। तो आपने भी इमली खाई होगी ना? तो इमली। तो सोचो बच्चों, आज का हमारा जो पाठ है वो किससे रिलेटेड होगा? कौन सी मात्रा से रिलेटेड होगा? वो हमारा ई मात्रा से रिलेटेड है, मतलब छोटी ई, ई से इमली। ये क्या है बच्चों? ये है इमरती। इमरती मतलब स्वीट, ई से इमरती। ये है क्या दिखाई दे रहा है चित्र में? यहाँ पे डॉक्टर क्या कर रहे हैं बेटी को? ट्रीटमेंट मतलब इलाज, ई से इलाज, ई से इलाज, इलाज कर रहे हैं। ये क्या दिखाई दे रहा है आपको? यहाँ पे है इलायची, कार्डमन, इलायची। तो बच्चों, आपको वो अभी पता चल गया कि हम कौन सा पाठ सीखने वाले हैं। ई से, जो ई से शुरू होने वाले शब्द है और ई की मात्रा के शब्द हम आज देखने वाले हैं। तो हमारे पाठ का नाम है पाठ चार, ई का अभ्यास। इसमें जैसे कि मैंने आपको अभी बताया, ई से शुरू होने वाले शब्द और ई की मात्रा वाले शब्द और उससे बनने वाले वाक्य आज हम इस पाठ में देखने वाले हैं। तो पहले हम देखेंगे कि ई मात्रा वाले शब्द कैसे बनते हैं। तो बच्चों, यहाँ पे हमें क्या दिखाई दे रहा है? खिड़की, बराबर। तो खिड़की शब्द कैसे बना बताइए? छोटी की मात्रा ख, ड, क, बड़ी की मात्रा, तो बन गया खिड़की। खिड़की मतलब विंडो। क्या बन गया? विंडो। विंडो मतलब खिड़की। आपको पता चल गया ना कि छोटी की मात्रा कैसी होती है?
अभी हम देखेंगे नया शब्द। इसमें देखिए क्या चित्र में दिखाई दे रहा है हमें? यह है सितार। तो सितार शब्द कैसे बनता है बच्चों? तो ये जान लेते हैं। छोटी की मात्रा स, त, आ की मात्रा र, सितार। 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 अब यहाँ पे देखिए, ये क्या है बच्चों? जाना पहचाना फूल फल है ये। तो इसे कहते हैं केली का छिलका। तो छिलका शब्द कैसे बनता है? छोटी की मात्रा छ, ल, क, आ की मात्रा, छिलका। छिलका। छिलका उसे इंग्लिश में कहते हैं हस्क। ये क्या है जिसे आप खाते हैं हमेशा? ये है मिठाई। तो मिठाई शब्द कैसे बना बच्चों? छोटी की मात्रा म, ठ, आ की मात्रा और ई बन गया मिठाई। मिठाई स्वीट मीट। ये है हिरन। क्या है ये? हिरन। हिरन शब्द कैसे बनता है? छोटी की मात्रा ह, र, न, हिरन। हिरन। हिरन, डियर। ये क्या है बच्चों? ये है लिफाफा। लिफाफा मतलब एनवेलप। छोटी की मात्रा ल, फ, आ की मात्रा फ, आ की मात्रा, लिफाफा। लिफाफा, एनवेलप। ये क्या है बच्चों? ये है विमान। तो विमान शब्द कैसे बना? छोटी की मात्रा व, म, आ की मात्रा न, विमान। विमान, एरोप्लेन।
ये क्या है बच्चों? ये है गिलास। तो गिलास शब्द कैसे बना? छोटी की मात्रा ग, ल, आ की मात्रा स। गिलास गिलास। इंग्लिश में कहते हैं ग्लास। ये है बच्चों, क्या है ये? चिड़िया। तो चिड़िया शब्द देखिए कैसे बना। छोटी की मात्रा च, छोटी की मात्रा ड, य, आ की मात्रा चिड़िया चिड़िया, स्पैरो। तो अभी हम ई के मात्रा वाले शब्द हमने देख लिए। अभी हम देखेंगे पाठ में आए हुए शब्द। पाठ चार, ई का अभ्यास। तो पाठ में जो नए शब्द आए पहले हम वो देख लेते हैं। शब्दार्थ ग्लॉसरी। दिन, डे। दिन, डे। किताब, किताब, बुक। किताब, बुक। तितली, तितली, बटरफ्लाई। तितली, तितली। तो बच्चों, आपको यहाँ पे एक चित्र दिखाई दे रहा है। तो इसमें हमें क्या-क्या दिखाई दे रहा है? इसमें हम देख सकते हैं कि एक बच्चा, एक लड़का दरवाजे के यहाँ पे खड़ा है और दूसरा लड़का खिड़की के यहाँ पे तितली पकड़ रहा है और उनकी माँ उन्हें कुछ कह रही है। तो आज हम इस पाठ में देखने वाले हैं। ई स्वर से बने वाक्य। ई स्वर से मतलब ई मात्रा वाले शब्द कैसे बनते हैं अभी हम देखेंगे। दिन निकला, दिनकर आया, दिनकर किताब पढ़। दिन निकला, दिन निकला मतलब बच्चों दिन, दिन मतलब डे, मॉर्निंग हो गई। दिनकर आया, कौन आया है दरवाजे पे? दिनकर आया है।
दिनकर किताब पढ़। तो उसकी माँ उसे क्या कह रही है? दिनकर किताब पढ़, बुक पढ़। पढ़ मतलब रीड। तो उसे कह रही है कि किताब पढ़, बुक रीड कर। जैसे कि आपकी मम्मी भी आपको कहती है जब आप खेल के बाहर से आ जाते हैं खेल कूद के, तो आपको भी कहा जाता है कि पढ़ाई अभी करो। वैसे ही उसकी माँ भी उसे कह रही है कि पढ़ाई कर। किताब पढ़कर मिठाई खा। किताब पढ़कर मिठाई खा। किरण तितली मत पकड़। किरण तितली मत पकड़। सितार बजा। तो अभी माँ उसे क्या कर रही है? किताब पढ़कर मिठाई खा। किसे कह रही है? दिनकर को, क्योंकि माँ ने दिनकर को किताब पढ़ने के लिए कहा है। तो किताब पढ़कर उसे क्या करना है? मिठाई भी खानी है, स्वीट खानी है। किरण तितली मत पकड़। तो माँ किसे कह रही है कि तितली मत पकड़? किरण को। तो किरण क्या पकड़ रहा है? तितली। तितली मतलब बटरफ्लाई। तो उसे माँ कह रही है किरण तितली नहीं पकड़ना है। सितार बजा। तितली मत पकड़ तो क्या कर? सितार, सितार बजा। तो पाठ समझा आपको बच्चों? ई स्वर से बने हुए ये जो शब्द है, शब्द से बने वाक्य कैसे होते हैं? तो देखते हैं हम आगे क्वेश्चंस। चित्र पहचान कर उनके नाम लिखिए। Identify the picture and name them. तो बच्चों बताइए मुझे ये कौन सा चित्र है? ये है हिरन। हिरन, हिरन मतलब डियर। सितार, सितार। ये कौन सा चित्र है बच्चों? ये है इमली, बराबर इमली। ये क्या है? ये है गिलास, बराबर गिलास, ग्लास। ये अभी देखते हैं प्रश्नों के उत्तर लिखिए। राइट द आंसर्स. नंबर एक, दिनकर को क्या पढ़ना है? तो बताइए, मैंने आपको बताया था दिनकर को क्या पढ़ना है। दिनकर को किताब पढ़ना है। दिनकर को किताब पढ़ना है।
किरण को क्या न पकड़ना है? किरण को क्या न पकड़ना है? याद आया आपको किरण को क्या नहीं पकड़ना है? उसकी माँ ने क्या कहा था उसे? तितली, बराबर? तो देखते हैं। किरण को तितली नहीं पकड़ना है। किरण को तितली नहीं पकड़ना है। किरण को क्या बजाना है? किरण को क्या बजाना है? तो किरण को क्या बजाना है? किरण को सितार बजाना है। किरण को सितार बजाना है। अभी हम देखेंगे, जोड़कर लिखिए, मैच द फॉलोइंग. यहाँ पे हमें एक दो साइड दी गई है। एक साइड में है तितली, किताब, लिफाफा, गिरी, खिड़की और दूसरी साइड है किताबें, लिफाफे, तितलियाँ, खिड़कियाँ और गिरिया। तो बच्चों हमें यहाँ पे क्या करना है? यहाँ पे हमें जोड़ियाँ मिलानी है। जो उचित शब्द की जोड़ी है वो उचित शब्द के साथ हमें जोड़नी है। तो बच्चों तितली, तितली की क्या जोड़ी होगी बताइए मुझे। तितली, तितलियाँ, बराबर। तितली, तितलियाँ। किताब, किताबें, बराबर। लिफाफा, लिफाफा किसके साथ जाएगा? लिफाफा, लिफाफे। लिफाफा, लिफाफे, बराबर। गिरी, गिरी किसके साथ जाएगा? गिरी, गिरिया, बराबर। गिरी, गिरिया। और खिड़की, खिड़कियाँ, बराबर। खिड़की, खिड़कियाँ। अक्षरों को अलग करके लिखिए, स्प्लिट द लेटर्स. तो देखिए गिलास, तो गिलास को कैसे स्प्लिट किया है? गी ला स, गिलास। अभी दूसरा है चिड़िया, चिड़िया को कैसे स्प्लिट किया है? ची डी या, चिड़िया। अभी तीसरा है हिरन, हिरन को कैसे स्प्लिट किया है? ही र न, हिरन।
तितली। तितली को स्प्लिट कैसे किया है? ती, त, ली, तितली। मिठाई स्प्लिट किया है मी, ठा, ई, मिठाई मिठाई। तो देखो बच्चों, अभी हमें क्या करना है? नए शब्द बनाइए, मेक न्यू वर्ड्स। तो हमें सर्कल में एक अक्षर दिखाई दे रहा है, उसे जोड़कर दूसरे शब्द अक्षर के साथ हमें नया शब्द बनाना है। तो पहला शब्द क्या बनेगा? की ला, किला। दूसरा की र ण, किरण। तीसरा की ता ब, किताब। तीसरा की ध र, किधर। तो क्या क्या नए शब्द बन गए? किला, किरण, किताब, किधर। अभी आपको एक होमवर्क है। ई स्वर से बने पांच शब्द लिखिए, जैसे कि इमली, गिलास, इमरती, ऐसे पांच शब्द। आपको जो भी नए शब्द पता होंगे वो आप लिख सकते हैं। धन्यवाद।